आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ, अगर आपने इस टॉपिक पे काम करना शुरू कर दिया, मेरी बात मानिए, आप इतना ज़्यादा कमाने लगेंगे जहाँ पे किसी स्ट्रेटजी की कोई बिसात नहीं इसके सामने, बशर्ते आपको प्रैक्टिस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन ये कितना ज़्यादा सटीकता के साथ काम करता है, पूरा वीडियो देखिएगा, समझ में आएगा। बात हम कर रहे हैं एक्सपायरी की। देखिए यहाँ पे एक्सपायरी सिर्फ हम एक चीज़ के बारे में नहीं कह रहे हैं, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे दो इंडाइसेस की। जैसे सबसे पहले हम बात कर रहे हैं बैंक निफ्टी की और दूसरा है आपका यहाँ पे सेंसेक्स का। लेकिन बैंक निफ्टी यहाँ पे एक्चुअल में नहीं रहने वाला है। ध्यान से देखिए क्या-क्या करना है, किस तरीके से करना है, बात पूरे डिटेल में बताऊंगा। अगर आपने ध्यान दिया होगा, मंडे, ट्यूसडे और फ्राइडे, ये तीन दिन की जब हम बात करते हैं, हमें बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिलता है। अगर आप देखेंगे, मैं आपको कल के बारे में भी अगर बताऊं तो फ्राइडे का देखिए ज़रा, यहाँ पे ये देखिए फ्राइडे का सोलह तारीख, नीचे ऊपर। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे सोमवार को चला जाता हूँ, सोमवार को बारह तारीख था, ये देखिए बारह तारीख और ये तेरह तारीख, ये बारह तारीख, ये तेरह तारीख। क्या करना है, कैसे करना है, ध्यान से सुनिए। बैंक निफ्टी में हमें काम नहीं करना है, हमको बैंक निफ्टी का चार्ट देखना है सोमवार को। सोमवार को फिर किस में काम करेंगे? सोमवार को हम काम करेंगे बैंक एक्स में, हम काम करेंगे बैंक एक्स में। आपको पता होगा बैंक एक्स एक बैंक निफ्टी जैसा ही पूरा उसका चार्ट है, कुछ भी फर्क नहीं है, सेम चलता है। बस इतना फर्क, आप उसको सीधे साधे उसको मान के चलिए कि उसका जो एक्सपायरी है सोमवार को है। चार्ट हमें देखना है बैंक निफ्टी का, हमको बैंक एक्स का चार्ट नहीं देखना है, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो बैंक, क्योंकि नॉर्मली सबसे ज़्यादा ट्रेड कहाँ होता है, पहला सबसे ज़्यादा ट्रेड होता है बैंक निफ्टी में और दूसरा होता है निफ्टी में। तो हम सिर्फ बात कर रहे हैं बैंक निफ्टी की, निफ्टी की भी बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे। हमें ट्रेड लेना है बैंक एक्स में, चार्ट देखना है बैंक निफ्टी का, कैसे ट्रेड लेना है यहाँ पर समझना पड़ेगा आपको। और कोई हवा हवाई बातें नहीं हो रही, मैं आपको एक से एक मैं बैक टेस्ट करके दिखाऊंगा। आप ज़रा सोच के देखिएगा, अगर आप होते वहाँ पे तो आप कितना कमा लेते। अगर आप इस, मैंने पहले भी इस बारे में बताया था, बहुत सारे लोगों ने इसको ज़्यादा तवज्जो दिया नहीं था। अब देखिए कैसा होता है। बैंक एक्स में अगर काम कर रहे हैं तो यहाँ पे बात करते हैं हम, यहाँ पे सबसे पहले हमारे प्रीमियम की। देखिए सीधी सादी बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे प्रीमियम सिर्फ दो दिन की बात हो रही है, यहाँ पे तीन दिन की, सोमवार, मंगलवार, बुधवार। अगर प्रीमियम की मैं बात करूँ तो आप अपना एक रेंज बना लीजिएगा, पंद्रह रुपये से लेके चालीस रुपये के बीच में आप कोई भी नंबर चुन लीजिए जो आपको अच्छा लगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इसमें। मैं बिल्कुल आपको यहाँ पे ये नहीं कह रहा हूँ you go for the in the money, आप बेशक जाइए, पंद्रह रुपये से शुरू कीजिए, पंद्रह रुपये, सत्रह रुपये, बीस रुपये, पच्चीस रुपये, तीस रुपये, पैंतीस, चालीस, आपको जो अच्छा लगे इनमें से कोई भी एक नंबर आप चुन लीजिए। कॉल और पुट दोनों का सेम होना चाहिए। मतलब ये हुआ अगर आप तीस रुपये का कॉल ले रहे हैं तो आपको तीस रुपये का पुट लेना है, एग्जैक्ट तीस रुपये नहीं मिलता तो इकतीस वाला ले लीजिए, बत्तीस वाला ले लीजिए, मतलब आसपास होना चाहिए। बस इतनी सी बात समझ लीजिए। इससे होगा क्या, इसलिए तो हमने वीडियो बनाया है, सुनिए। इससे होगा ये कि अभी ज़रा आप समझ के देखिए, ये बारह तारीख का डेट है, ठीक है। बारह तारीख अगर आप कहाँ पे ट्रेड लेंगे, बैंक एक्स में। कब ट्रेड लेंगे इसको भी ज़रा समझ लीजिए, जब पाँच मिनट हो जाएगा, मतलब नौ बज के बीस मिनट पे आप ट्रेड लेंगे। ट्रेड लेना आप शुरू कर सकते हैं नौ बज के अठारह मिनट पे, नौ बज के उन्नीस मिनट पे आप ट्रेड लेना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि वो एग्जीक्यूट करने के लिए जो भी आपके कुछ सेकंड जाएंगे, मतलब कुल मिला के नौ बीस तक आपका कामकाज हो जाना चाहिए, इतना समझ लीजिए। तो अगर मैं यहाँ से गिनूँ, अगर आपने यहाँ पे ट्रेड ले लिया तो अब यहाँ पे हमारी बारी आती कि हमें कब तक होल्ड करना है, इस बारे में ज़रा सुन लीजिए, समझ लीजिए। हमें बैंक निफ्टी के हिसाब से ट्रेड लेना है और यहाँ पे 400 हमको होल्ड करना है। सीधी सीधी बात है, हमको यहाँ पे 400 पॉइंट्स जब मार्केट ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, आपको कैसा करना है, आपने मान लीजिए यहाँ पे देखिए, मैं आपको पूरा समझा देता हूँ, आपको समझने में बहुत आसानी जाएगी। ये एक लाइन है, मान लीजिए ये पचास हज़ार दो सौ थर्टी सेवन, टू थर्टी सेवन का पॉइंट है। आपने यहाँ पे ट्रेड लिया कॉल और पुट। हमें क्या करना है, हमें ऊपर 400 प्लस पे एक लाइन बना देना है, हॉरिजॉन्टल लाइन, नीचे एक लाइन बना देना है। आइए लाइन बना देते हैं। ये हमने यहाँ पे ले लिया हॉरिजॉन्टल लाइन, 237 का मतलब है 637 जो हमारा होना चाहिए। 400 पॉइंट अगर हम जोड़ देते हैं, ये 637 एग्जैक्ट हम वहीं पे आ गए, ठीक है। अब यहाँ से नीचे की ओर भी हम ले लेंगे, अच्छा थोड़ा सा नीचे, हाँ आ गया। अब नीचे 37 ले लेते हैं। आपको दोनों करना पड़ेगा क्योंकि हमें नहीं पता, 237 मतलब 837, आ, थोड़ा सा और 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 वी आर ऑलमोस्ट देयर. चलिए यहाँ पे ले लेते हैं, एग्जैक्ट तो नहीं मिला, 39 तक मिला। चलिए, तो हमें बस ऐसे ही करना है, हमको अपने ट्रेड को लेने से पहले यहाँ पर जो है हमको अपना ट्रेड मिल जाएगा, आपको अपना टारगेट मिल जाएगा। अब कुछ बातें ज़रा ध्यान से सुनिएगा कि हमें जब टारगेट मिल जाएगा तो हमें आगे क्या करना पड़ेगा, उस बात को ज़रा सुनिए और समझिए। देखिए, जैसे अगर आप साढ़े ग्यारह बजे से पहले अगर आपको आपका टारगेट मिल जाता है, समझिए ध्यान से, साढ़े ग्यारह से पहले अगर आपको आपका टारगेट मिल जाता है, आप तुरंत दूसरा ट्राई कर सकते हैं, बिल्कुल हिचकिचाइएगा मत, बिल्कुल हिचकिचाना नहीं है। कुल मिला के अगर मैं पंद्रह क्वांटिटी की भी बात करता हूँ, हर जगह तो बैंक एक्स में काम करेंगे, मेरे ख्याल से उसमें दस क्वांटिटी है। आप आगे की बात मैं करूँगा, ये मैं फिलहाल बैंक बैंक एक्स की बात कर रहा हूँ, फिर मंगलवार की भी बात करेंगे, उसके बारे में और मैं डिटेल में बताऊंगा। तो आप यहाँ पे दस दस का भी क्वांटिटी अगर लेते हैं, मैं, मैं मान के चलता हूँ बहुत कम खर्चा करना है हमें, तीस रुपये। तो यहाँ पे देखिए, अगर आप लेते हैं दस क्वांटिटी तीस रुपये के हिसाब से, तो आपका सिर्फ तीन सौ रुपये बनता है, और पच्चीस रुपये आप इसमें अपना चार्ज जोड़ दीजिए। और यहाँ पर आ, कुल मिला के खरीदना बेचने का यहाँ पे हो जाएगा आपका पचास रुपये, और, और दूसरा वाला भी तीन सौ रुपये, इसका भी पचास रुपये, कुल मिला के खर्चा कितना हो रहा, सात सौ रुपये, three hundred, three hundred plus six hundred plus hundred. तो कॉल पुट दोनों मिला के आपका खर्चा हो रहा है सात सौ रुपये। समझिए इसमें प्रॉफिट कैसे होता है, मैं आपको और डिटेल में बताऊंगा। और जैसे ही आप इस चीज़ को लेके आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, तुरंत आपको क्या मिलता है, यहाँ पर जैसे आपको अपना टारगेट मिल जाता है, आप पाएंगे कि आपका जो भी आपने जो तीस रुपये वाला लिया था, मैक्सिमम मतलब बहुत बड़ा चांसेस जब 400 पॉइंट्स वो मूव कर जाता है, कम से कम वो टू टाइम्स हो जाता है। मतलब सीधा सीधा आप पाएंगे कि यहाँ पे वो 90 प्लस चला गया होगा, आपका जो भी प्रीमियम आपने 30 का लिया था, 90 प्लस आपको मिलेगा यहाँ पे। और यहाँ पे जब कभी कभार होता है प्रीमियम में स्पाइक होता है और आपको बहुत तेज़ी से वो मिलता है, तो जैसे आप यहाँ पे और आपने दूसरा वाला 30 का लिया, कुल मिला के आपको फ़ायदा ही होगा। तो जैसे आप ट्रेड से बाहर निकलेंगे, ऑलमोस्ट आप यहाँ पर 200 प्लस, कई बार 300 प्लस आप अपने प्रॉफिट में रहेंगे। तो सोच के देखिए, 700 में से अगर आप 200 रुपये कमा रहे हैं, मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ, क्वांटिटी कितना बढ़ाना है आप बढ़ा लीजिए। 700 में अगर आप 200 से 300 रुपये अगर कमाते हैं तो ये मोर देन 40% है।
लेकिन इतना ही ख़त्म नहीं होता है, मैं आपको बताता हूँ, ये तो सिर्फ झांकी है, थोड़ा सा झलक है। इसके बाद आप अगर यहाँ से दोबारा ट्रेड लेते हैं, अगला ट्रेड आपको कब एग्जिट करना, बिल्कुल अपना स्क्रीन बंद कर दीजिए। कभी रिस्क लेना भी पड़ता है, दोनों आप ले लीजिए फिर से 300-300 का, और बिल्कुल आंखें बंद करके आप यहाँ पे बैठ जाइए, सीधे 2 बजे आपको एग्जिट करना है और बिल्कुल बीच में खोलना ही नहीं है, क्योंकि बहुत बार होगा, कभी कभार होता है माइनस दोनों में देखेंगे आपका दिमाग खराब हो जाएगा, आप एग्जिट कर जाएंगे। कभी-कभी आपको वो रिस्क लेके ट्रेड करना पड़ता है, उसका फ़ायदा क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। अगला दिन आइए, मैं आपको अगले दिन लेके चलता हूँ। अब देखिए अगला दिन हमें क्या दिखाई देता है, यहाँ पे, यहाँ पे ट्रेड आपने अगर लिया होता, ये आ गया आपका मंगलवार का दिन। मंगलवार को हम, हमारा कौन सा एक्सपायरी होता है, मंगलवार को होता है हमारा फिन निफ्टी का। बस वही, वही काम हमें करना है। हमें सबसे पहले ऊपर 400 पॉइंट लेना है, नीचे 400 पॉइंट लेना है। आप इसको गेस कर लीजिएगा, मैं दोनों लाइन को यहाँ से हटा देता हूँ। यहाँ से कितना है यहाँ पे पॉइंट, पाँच सौ पचास हज़ार पाँच सौ दस। हमको कहाँ तक लेना है, पचास हज़ार एक सौ दस तक हमें यहाँ पे गिनना है। तो 110 तो लगभग लगभग यहीं पे हमको मिल जाता है, यहीं पे मिल जाएगा। और मार्केट 2 बजे तक, जैसे हमें यहाँ तक तो मिल ही रहा है, यहाँ तक तो मिल ही रहा है हमको, तो 1 बजे तक 11:30 से अगर ज़्यादा हो जाएगा तो आपको सीधा सीधा रुक जाना है वहाँ पे, 1 बजे आपको एग्जिट कर जाना है। आप अगर चाहते तो यहाँ पे 2 बजे तक भी आप यहाँ पे होल्ड कर सकते हैं, लेकिन हिदायत यही रहेगी कि अगर आप सिंगल ट्रेड में हैं, तो पूरे दिन भर में अगर आपने एक ही ट्रेड लिया है तो उसको 1 बजे से ज़्यादा आप उसको होल्ड मत करिए, उसमें आपका नुकसान होने के चांसेस हो जाएंगे। चलिए अभी मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ। ये इसको, ये है सेंसेक्स का, मैं सेंसेक्स का थोड़ी देर बाद आपको बताता हूँ, फिलहाल मैं आपको सोमवार और मंगलवार बता रहा हूँ। ये देखिए सोमवार को क्या हुआ था, 5 तारीख को अगर आप देखेंगे यहाँ पे, यहाँ से मार्केट गिरना शुरू हुआ 50,525 से। हमें कब तक रुकना है, 125। कहाँ है 125, ऑलमोस्ट यहाँ पर, ये आ गया हम ऑलमोस्ट 125 के पास, ये 129 मान लीजिए, 125 यहाँ पे है। बस आप यहाँ पे आके तुरंत ट्रेड को छोड़ दीजिए, आप अगला ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि मार्केट ये कितने बजे तक का है, ये 11 भी नहीं बजे, 10:30 बजे के आसपास। आप यहाँ से दूसरा अगर ट्रेड लेते हैं तो फिर मार्केट देखिए 800 से भी नीचे चला गया था। मतलब ये हुआ कि आप, मैंने क्या कहा, दूसरा ट्रेड आप जब लेते हैं तो आप बिल्कुल आसानी से 2 बजे तक वेट कर सकते हैं। फ़ायदा हो नुकसान हो उसको छोड़ दीजिएगा, बहुत ज़्यादा सोचिएगा मत उस पर। क्यों ऐसा? क्योंकि किसी ना किसी दिन आपको उसका प्रॉफिट इतना बड़ा मिलता है, मैं आपको बताता हूँ कैसे मिलता है। देखिए इसको इस इस लाइन को देखिए ज़रा, ये यहाँ से अगर आप ट्रेड लेते हैं तो मार्केट फिर से आप वही ऑलमोस्ट वही 510 से हो रहा है। फिर से यहाँ पे अगर आपने दूसरा अगले दिन अगर फिर से ट्रेड लिया होता मंगलवार को, ये मार्केट बुधवार दो बजे तक यहाँ तक चला आया। मतलब ये बैंकेक्स का ट्रेड और ये आपका फिन निफ्टी का ट्रेड। कुल मिला के आप अगर इस तरीके से ट्रेड करते हैं बहुत बहुत बड़े फ़ायदे आपको मिलते हैं। मैं अभी आपको थोड़ा सा सेंसेक्स का दिखाता हूँ कि सेंसेक्स आपको कैसे फ़ायदा दिलाता है। आइए चलते हैं। सेंसेक्स की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे भी आपका टारगेट 400 पॉइंट्स का होगा, चाहे मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ट्रेड का टाइमिंग भी वही है, नौ बज के बीस मिनट का। अगर आप 16 तारीख को अगर देखते हैं, मतलब शुक्रवार की मैं बात कर रहा हूँ, कल की मार्केट यहाँ पे अगर आपने लिया होता तो जैसे ही मार्केट यहाँ तक पहुँची आपका पूरा 400 पॉइंट्स है। कितने बजे तक? साढ़े दस बजे तक। साढ़े दस बजे तक आपका ट्रेड आपको मिल गया। हमारा दूसरा कंडीशन क्या है, आप यहाँ पर ट्रेड ले लीजिए, फिर से कॉल और पुट पंद्रह रुपये से लेके चालीस रुपये के बीच में कोई भी ले लीजिए और आपको वेट करना है, दो बजे तक वेट करना है। अब आज शुक्रवार को देखिए मार्केट दो बजे तक कहाँ पर गया, यहाँ पर कितना पॉइंट्स दे रहा है। अगर मैं यहाँ से गिनने बैठूँ तो मार्केट यहाँ पर कितना है, 49,000 ऑलमोस्ट 400 के आसपास, 49,000 गिनिएगा, 49,400। और दो बजे मार्केट कहाँ पे है, यहाँ पे, ये कितना है, 80,200। तो देखिए मार्केट कितना ज़्यादा, ऑलमोस्ट 800 पॉइंट्स आपको मूव दे रहा है। मतलब यहाँ पे 400 पॉइंट्स इस तरफ, 400 पॉइंट्स यहाँ पे और इस तरफ 800 पॉइंट्स। मतलब यहाँ पे आपका जितना पैसा बने बन रहा था इस लाइन में साढ़े दस बजे के बाद अगर आपने ऐसा कोई ट्रेड लिया होता तो आपके दुगने पैसे बनते। कुल मिला के आप कितने पॉइंट्स कवर कर रहे थे, आप पूरा मिला के 1200 पॉइंट्स कवर कर रहे थे। ये संभव है, प्रैक्टिकली संभव है। सिर्फ एक ही काम करना है, जब मार्केट शुरुआत में आपको बस देखना है और अगला वाला साढ़े ग्यारह के पहले अगर आपको ट्रेड मिल जाता है, अगला वाला देखना ही नहीं, बिल्कुल सिस्टम खोलना ही नहीं। खोल दिए तो आपका दिमाग खराब हो जाएगा प्रॉफिट देख के। हो सकता है आप यही तक आके अगर आपने देख लिया, हो सकता है आपको यहाँ पे आपका डबल प्रॉफिट दिख रहा होगा, आप तुरंत एग्जिट कर जाएंगे। आप सोचेंगे मिल रहा है छोड़ेंगे क्यों। किसी दिन आपका बड़ा प्रॉफिट नहीं मिलेगा, किसी दिन सेकंड टाइम में आपका नुकसान हो सकता है, लेकिन जिस दिन आपको मिलेगा वो कई दिनों का इकट्ठा मिलेगा। ये है वो दिन का। आइए मैं आपको और दिखाता हूँ, ये तो 16 तारीख की बात है। अब मैं आपको दिखाता हूँ पिछले हफ्ते का 9 तारीख, 9 तारीख शुक्रवार था। आइए देखते हैं 9 तारीख को क्या होता है। तो 9 तारीख ये रहा, 9 तारीख, माफ़ कीजिएगा 8 तारीख था।
आठ तारीख था शुक्रवार, नहीं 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 नौ तारीख था शुक्रवार, माफ़ कीजिएगा, ये नौ तारीख शुक्रवार है। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो साढ़े ग्यारह बजे तक सिर्फ एक ही ट्रेड मिल रहा है और यहाँ पे हमारा कोई फ़ायदा हुआ ही नहीं, इस दिन हमारा नुकसान ही होगा, क्योंकि यहाँ पे कॉल और पुट आप दोनों देखेंगे यहाँ पे डीके ही होने वाला है। तो इसलिए कहते हैं कि जिस दिन आपका नुकसान होगा हैप्पीली उसको एक्सेप्ट करिए। इसीलिए मैं कहता हूँ कि बिल्कुल बड़े क्वांटिटी से ट्रेड करना नहीं है। छः सात सौ रुपये मुझे नहीं लगता बहुत बड़ा एक रकम है Option Trading में, क्योंकि जिस दिन आपको मिलेगा, आपको आपने मान लीजिए सात सौ रुपये खर्चा किया है, मैंने अब जो सोलह तारीख का दिखाया है, यहाँ पे बहुत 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 आसानी से आपके चार हज़ार बन जाते हैं। चार हज़ार कहा सात सौ, कहा चार हज़ार। अब यहाँ पे सोच के देखिए आप, यहाँ पे तो पूरा सात सौ आपका बिगड़ेगा भी नहीं, पूरा खराब भी नहीं होगा, इसलिए आपको ट्रेड इसी तरीके से लेना पड़ेगा। चलिए हम एक एक छूट गया, नौ तारीख अच्छा नहीं चला, कोई बात नहीं, चलिए हम देखते हैं यहाँ पे तीन तारीख कैसा चला होगा, तीन या दो तारीख। तो हमको यहाँ पे दिखता है दो तारीख का, अगर हम यहाँ पे ट्रेड देखते हैं तो दो तारीख को भी हमको कुछ ऐसे ही नज़र आता है। साढ़े ग्यारह बजे तक आपको यहाँ पे रुकना है, साढ़े ग्यारह बजे के बाद रुकना ही नहीं है, हट जाना है। अगर आपको कोई आपका 400 पॉइंट्स आपको कैप्चर करने के लिए नहीं मिल रहा है, डरिएगा मत। ये है सेंसेक्स का, आपको याद है ना पाँच तारीख को क्या हुआ था, ये पाँच तारीख का डेटा देखिए ज़रा, ये तो सेंसेक्स का है, लेकिन निफ्टी में किस तरीके से चला था, शानदार बड़ा ट्रेड मिला था। छः तारीख को भी बड़ा ट्रेड मिला था। तो आप अगर एक दिन नुकसान कर रहे हैं, याद रखिए अगले दिन आपका उसका रिकवरी हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा आप नुकसान पे ध्यान मत दीजिए, सिर्फ और सिर्फ सिस्टम पे ध्यान दीजिए। यही एक ही तौर तरीका है पैसे कमाने का। चलिए हमने दो दिन नुकसान देखा, नौ तारीख और दो तारीख। अभी आते हैं हम छब्बीस तारीख को। छब्बीस तारीख था शुक्रवार। छब्बीस तारीख को क्या होता है भैया, छब्बीस तारीख को हम देखते हैं कि यहाँ पे अस्सी हज़ार दो सौ पे मार्केट है। हमको कहाँ तक रुकना, छः सौ तक रुकना। कहाँ है छः सौ, ये है छः सौ। यहाँ से मार्केट कुछ ही देर के अंदर दस, सवा दस, साढ़े सवा दस बजे तक मार्केट ने आपको ट्रेड दे दिया। और फिर मैंने आपको क्या कहा था, फिर आपको अगला जो ट्रेड लेना है आपको आंखें बंद करके लेना है, सीधा दो बजे तक होल्ड करना है। अस्सी हज़ार छः सौ से दो बजे तक का, ये है दो बजे तक का कितना है, ऑलमोस्ट छः छः सौ से लेके आप यहाँ पे देख रहे हैं कि लगभग इक्यासी हज़ार सौ तक, मतलब यहाँ पे भी आप पाँच सौ पॉइंट और आप कैप्चर कर रहे हैं। फिर से आपका पैसा पैसा बनने वाला है। कुल मिला के मैं यही कहना चाहता हूँ कि अगर आपने सिस्टम फॉलो किया, जहाँ पे दो चीज़ बिल्कुल भी यहाँ पे शामिल नहीं होना चाहिए, that is called इमोशन, इमोशन नहीं आना चाहिए। इमोशन कब नहीं आता है पहले ये भी समझना आपके लिए ज़रूरी है। इमोशन सिर्फ और सिर्फ नहीं आता है जब आपकी क्वांटिटी कम होती है, आपके पैसे कम लगते हैं, तभी आप इमोशनल नहीं होते। आप, आप मान लीजिए आप डेली बेसिस पे आप 2000 माइनस करने के लिए तैयार है, आपका ट्रेड वैसा होता होगा, आपके पास पैसे होते होंगे। वहीं पे अगर मैं कह रहा हूँ कि आप दोनों को मिला के सिर्फ 700 रुपये खर्चा करिए तो यहाँ पे आपको फ़र्क पड़ेगा नहीं। अगर आप कहेंगे भाई 700 रुपये का जीरो भी हो जाए तो क्या फ़र्क पड़ता है, लेकिन उसी जगह पे अगर आपको 700 रुपये खर्चा करके अगर आप एंड ऑफ द डे अगर आप देखते हैं कि आपका 2000 प्लस हो रहा है, इससे अच्छा और क्या हो सकता। हफ्ते में 5 दिन ट्रेड नहीं करना, हफ्ते में 3 दिन ट्रेड करना है, सोमवार, मंगलवार, शुक्रवार, बात खत्म। बाकी 2 दिन आराम करिए। हम रोज ट्रेड करने के चक्कर में सबसे ज़्यादा नुकसान करके बैठते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।